नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों तारीख है 25 जुलाई 2021 और यहाँ पे 24 जुलाई 2021 को यानी कि सैटरडे को जितने लोगों ने aapkesawaaal-mere jawab के 126वां एपिसोड यानी 126 एपिसोड में पार्टिसिपेट किया, उन सारे लोगों के सवालों का जवाब लेकर मैं हाजिर हूँ। जिन लोगों ने यहाँ पे लिखे रूल के हिसाब से, नियम के हिसाब से सवाल भेजे हैं, उनके सवाल सेलेक्ट हुए, बाकी लोगों के सवाल रिजेक्ट हो गए। तो कृपया रूल को पढ़ें आराम से और उसके हिसाब से ही अगर आप भेजते हैं तो ही आपका सिलेक्शन होगा। तो चलिए खैर कोई बात नहीं, जिनके भी सवाल सेलेक्ट हुए हैं और जो देख रहे हैं, देखने वाले हैं, वो पूरा देखेंगे तो उनके भी बहुत सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। तो सवालों का सिलसिला शुरू, शुरू करते हैं। 126वां एपिसोड 24 जुलाई 2021 सैटरडे को भेजा गया था, संडे को मैं उसका जवाब देता हूँ। तो आज संडे है, आप ये वीडियो देख पा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला सवाल किनका है। सबसे पहला सवाल संबित कुमार जेना जी ने भद्रक उड़ीसा से लिखा है कि मोइल को खरीदा है एक सौ बिरानवे रुपये पे, मिसेस बैक्टर फूड 460 पर, पीएनबी गिल्स 21 पर, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक को तीस रुपये बीस पैसे पे शॉर्ट टर्म के लिए। एसएल और टारगेट क्या होगा? साथ ही लिख रहे हैं sir heartily thank you so much, आप जैसे गुरु बहुत कम है। थैंक यू सर, आपको लगता है कि मैं गुरु हूँ, लेकिन एक्चुअली मैं गुरु नहीं हूँ, बस मुझे जो आता है, जो जानता हूँ वो सामने वाले को बताने की कोशिश करता हूँ। आपको इससे फ़ायदा होता है, इसके मैं बहुत धन्य हुआ। और चलिए आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। मोइल का सबसे बता दूँ कि NIFTY के फार्मा, आईटी, मेटल और फाइनेंशियल स्टॉक एनालिसिस जब करता हूँ तो मोइल को मैंने वहाँ पे बोला है कि 205 के ऊपर है ना, 205 के ऊपर जब तक वो नहीं जाएगा वो मजबूत नहीं होगा। आपने एक सौ बिरानवे पे ख़रीदा है और अभी फ़िलहाल वो 200 के आसपास आ गया है, यानी कि लगभग लगभग वो आपको 8 पॉइंट प्रॉफिट दे रहा है। हम लोग चार्ट देखेंगे, एक्चुअली मुझे प्राइस याद रहता है स्टॉक्स का, दिन भर देखता रहता हूँ तो लगभग लगभग स्टॉक्स के प्राइस याद रहते हैं, चार्ट पे चल के चेक करते हैं। तो यहाँ पे चार्ट आ गया और यहाँ पे देखें मोइल का मैं चार्ट लगाऊंगा, शायद जो मैं बोल रहा हूँ प्राइस वही प्राइस होना चाहिए, 200 के आसपास, एक सौ तिरासी। अच्छा अभी ये नहीं आया 283, आपने लिया हुआ है एक सौ बिरानवे के आसपास में ना आपने एक सौ बिरानवे पर लिया, एक सौ तेरासी। अब मैंने इसको 205 के ऊपर बोला है लेने के लिए कि जब तक ये 205 के ऊपर नहीं जाए तब तक ये पॉजिटिव नहीं हो सकता, इसको खतरा है। आपने एक सौ बिरानवे पे लिया है, लगभग यहाँ कहीं पे लिया है, तो अभी कम से कम आपका जो प्राइस है एवरेज प्राइस 190, 192, अगर वो भी अगर ब्रेक हो जाता है इसको तब ही आप इसको लें, अदरवाइज ये गड़बड़। नीचे की साइड में 180, 178 अगर ये ब्रेक हो गया तो ये कमज़ोर हो जाएगा मोइल, तो फिर ये सीधे 170 तक आने की कोशिश करेगा। और अगर कम से कम एक सौ बिरानवे तिरानवे भी ब्रेक करे तो कम से कम राहत मिलेगा और 205 के ऊपर ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये मेरा व्यू है आपके मोइल पे। अगला स्टॉक है मिसेस बैक्टर फूड, पॉज अच्छा स्टॉक्स है, स्टॉक्स इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखिए। कभी भी ऐसे सब स्टॉक्स को ना शॉर्ट टर्म के लिए नहीं रखना चाहिए। फिर भी आपने 460 पे मिसेस बैक्टर फूड को लिया हुआ है, तो चलिए हम लोग चेक करते हैं। मिसेस बैक्टर फूड 460 पे लिया है और अभी 455 चल रहा है, सही जगह लिया है, ऐसा ख़राब जगह बिल्कुल भी नहीं है। अब दिक्कत है कि आपका होल्डिंग कैपेसिटी पावर कितना है, है ना, आप कितने दिन होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो चार सौ पैंतीस रुपये का है। 435 को काटना नहीं चाहिए, अगर 435 काट दिया तब तो ये कमज़ोर हो जाएगा और 435 के ऊपर ही टहलता रहा तब तो ये पॉजिटिव है। चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ के लेवल को ब्रेक करने दीजिए, देन ये आपको 480 से लेके 500 तक के भी टारगेट आपको मिसेस बैक्टर फूड दिखाएगा। पीएनबी गिल्स 21 पर लिया है तो क्या दिक्कत है, बहुत अच्छा स्टॉक्स है पीएनबी गिल्स भी। अगर मैंने बिटिया की शादी वाला एक पोर्टफोलियो बनाया था उसमें पीएनबी गिल्स को मैंने दिया हुआ था, आपने 21 पे लिया है और 73 के आसपास चल रहा है, तो बेहतरीन प्रॉफिट आप बना रहे हैं। ऊपर 94 तक गया हुआ था, 95 तक। होल्ड रखिए इसको। अगर आपका व्यू शॉर्ट टर्म है तब तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए, लेकिन मेरे ख्याल से ये स्टॉक शॉर्ट टर्म वाला नहीं है, ये स्टॉक्स लंबे टाइम होल्ड करने का है। लेकिन अगर आपको शॉर्ट टर्म Trading करना है तो एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए, छोटा सा एक स्टॉप लॉस सेवेंटी रुपीज़ का लगाइए, होल्ड करिए। अगर ये सेवेंटी रुपीज़ का एसएल कट जाता है तब भी आप प्रॉफिट में निकलेंगे क्योंकि आपने ट्वेंटी वन पे लिया था। और अगर ये सेवेंटी सिक्स के ऊपर निकल जाता है तो होल्ड करिए, फिर एट्टी, एट्टी फोर तक के टारगेट पीएनबी गिल्स आपको दिखाएगा। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, देखिए उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक में कुछ खबरें आ रही है ना, और खबर ये है कि उसने सेबी आरबीआई से कहा है कि भाई मुझे, मैंने जो बैंक बना उज्जीवन फाइनेंशियल से अलग होके, डीमर्ज होके जो बैंक में कन्वर्ट हुआ, मुझे वापस उज्जीवन में शामिल कर लिया जाए, ऐसा शायद इन्होंने एप्लीकेशन दिया है। अब ये स्वीकार होता है या नहीं होता है ये पता नहीं, अगर हो जाता है तो इसका फिर आप चेंज हो जाएगा सिचुएशन, है ना, मामला चेंज हो जाएगा।
फिलहाल ये कमज़ोर है, चार्ट पर ये कमज़ोर है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक तीस रुपये बीस पैसे पे आपने लिया। मैं अपने बारे में बता दूं, मैंने रिसेंटली लास्ट टाइम ही इसको मैंने सारा पोजीशन इसमें से कट कर दिया, अपना पोजीशन मैंने कट कर दिया है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक को चौंतीस रुपये के आसपास में मैंने हटा दिया इसको। कारण हटाने का मेरा अपना कुछ कारण है, इसमें मैंने हटा दिया, और चूँकि मेरे क्वांटिटी भी अच्छा खासा था, मैंने थोड़ा नीचे से भी लिया हुआ था तो मैंने प्रॉफिट भी बुक कर लिया। लेकिन चार्ट भी उतना सही नहीं है, चार्ट भी गड़बड़ हो गया है। चार्ट अगर नीचे की साइड में 28 ब्रेक कर देगा तो और कमज़ोर हो जाएगा, 27 26 तक भी गिर सकता है। ऊपर 32 के ऊपर जब तक नहीं जाए तब तक ये पॉजिटिव नहीं होगा। हालांकि एक बाउंस आना चाहिए, क्योंकि स्टॉक्स कंटिन्यू डाउन शॉर्ट में शॉर्ट में बना हुआ है, तो एक शॉर्ट कवरिंग होना चाहिए। मेरे ख्याल से ऊपर 31 32 को ब्रेक करेगा तो एक बार 34 तक जाने के चांसेस बनेंगे उज्जीवन फाइनेंस बैंक में। फिलहाल चार्ट अभी इसका सही नहीं है। तो ये है मेरा व्यू संबित जी आपके सारे स्टॉक्स पे। उम्मीद है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे वीडियो के कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल की तरफ, और अगला सवाल है विशाल गावरा जी पुणे से लिख रहे हैं, हैप्पी गुरु पूर्णिमा। आपको भी सर बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. आशा करता हूँ आप बिल्कुल अच्छे होंगे। फिलहाल तो ठीक हूँ सर। मेरे पास कुछ शेयर्स हैं जिस पर आपका शॉर्ट टर्म व्यू जानना चाहता हूँ। ओके, टाटा मोटर्स 50 शेयर 310 पे खरीदा है, मन्नापुरम फाइनेंस 160 पे और एम एन एम फाइनेंस 155 पे। देखिए मैं इस सब स्टॉक्स पर आपको बता दूं, सबसे पहले तो एम एन एम फाइनेंस की बात करेंगे। आपने 155 पे लिया, मैंने एम एन एम फाइनेंस के बारे में बोला भी है भाई, जिसको लेना है छोटे स्टॉप लॉस के साथ बिल्कुल सही जगह पे बैठा हुआ है एम एन एम फाइनेंस, आप इसको लीजिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं। और इसको थोड़ा होल्ड करके रखिए, 155 पे लिया कोई प्रॉब्लम नहीं। और दूसरा 160 पे आपने एम एन एम को लिया है, मैंने एम एन एम ये मन्नापुरम फाइनेंस को लिया। मैंने मन्नापुरम फाइनेंस के बारे में अक्सर बोलता हूँ कि मन्नापुरम फाइनेंस जिस दिन 180 के ऊपर ब्रेक हो जाएगा दोबारा वो प्राइस आएगा नहीं वापस। और आप देख रहे होंगे 180 के ऊपर जब से निकला है वो लगभग लगभग 200 तक का हाई लगा चुका है ना। तो आप बिल्कुल प्रॉफिट में है मन्नापुरम में, आप बने रहिए मन्नापुरम में सर। अगर आप शॉर्ट टर्म बने हुए हैं, शॉर्ट टर्म का व्यू रखा है तब तो कोई बात नहीं, 20 पॉइंट आपको प्रॉफिट वहाँ पे मिल रहा है मन्नापुरम में, आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए। लेकिन अगर आप इसमें और पैसा बनाना चाहते हैं तो होल्ड करके इसमें रखिए, ये आपको आने वाले समय में और भी बेहतरीन मूवमेंट दिखाए। लेकिन मान लेता हूँ कि आपने कितने क्वांटिटी लिया, आपने 100 क्वांटिटी मन्नापुरम फाइनेंस में लिया है, तो आपको अगर शॉर्ट टर्म का व्यू भी रखना है तो 50 क्वांटिटी बुक कर लीजिए, 50 क्वांटिटी का प्रॉफिट बुक कर लीजिए और 50 क्वांटिटी का जो है मेंटेन करके एसएल आप चल सकते हैं। और एसएल क्या रहेगा, वही प्राइस रहेगा 160 जो आपने खरीदा है ना, उसके ऊपर 10 पॉइंट और कर लीजिए, 170 का स्टॉप लॉस लेके मन्नापुरम फाइनेंस में आप चल सकते हैं। एम एन एम फाइनेंस में भी बिल्कुल बने रहिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात फिलहाल नहीं है। अब बात है आपका टाटा मोटर्स, तो क्या दिक्कत है सर टाटा मोटर्स, एक बेहतरीन स्टॉक्स है टाटा मोटर्स, हम लोग चार्ट पे भी चलेंगे। फिलहाल आपके एम एन एम फाइनेंस को भी देख लेते हैं।
मन्नपुरम फाइनेंस में बिल्कुल आप बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 170-80 का स्टॉप लॉस लगा के भी मेंटेन कर सकते हैं और 50% क्वांटिटी शॉर्ट टर्म के लिहाज से बुक कर सकते हैं। 155 पे आपने लिया, कोई दिक्कत नहीं है, आप बिल्कुल बने रहिए। 155 पे लिया, 140 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, 145 का स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड करिए। 165, 60 ये सब रेजिस्टेंस जोन है, अगर ये ब्रेक कर गया 170, 180 तक के टारगेट एम एन एम फाइनेंस आपको दिखाएगा। टाटा मोटर्स 310, 310 पे आपने टाटा मोटर्स को लिया है। तो चलिए हम लोग टाटा मोटर्स को भी देखें और टाटा मोटर्स कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया, स्टॉक्स ख़राब नहीं है। हाँ, अभी कुछ खबरें आई, चिप कंडक्टर सेमी कंडक्टर में कमी हो गया जिसकी वजह से स्टॉक्स इतना बड़ा गिरा। और भी रीज़न है कि राकेश झुनझुनवाला जी ने अपनी हिस्सेदारी इसमें घटा दिए, कम कर दिए, ऐसे ऐसे खबर आ रहे। तो देखिए स्टॉक्स ख-, ख़राब नहीं है, कोई एक इन्वेस्टर थोड़ी है इसके पीछे, कोई एक इन्वेस्टर थोड़ी है कि एक ही की वजह से ये ऊपर जाएगा और एक ही की वजह से नीचे आएगा। छोटे टाइम में गिरेगा ज़रूर, लेकिन इंपॉर्टेंट लेवल याद रखिए 280, 280 के नीचे आ जाने पर ही ये ख़राब होगा, अदरवाइज़ ये ख़राब नहीं है। ऊपर अगर ये वापस से 315 को ब्रेक कर गया तो ये फिर पॉजिटिव हो जाएगा, 330 से 40 के टारगेट के लिए टाटा मोटर्स मूव कर सकता है अपसाइड में। तो ये है मेरा व्यू विशाल गावरा जी आपके इन सारे स्टॉक्स पे। और आप लिख रहे हैं सर मेरे पास एक शेयर है पोर्टफोलियो टिल टी आई एल, काफ़ी टाइम से है, 60 शेयर लिया है 350, इसको होल्ड करूं या एवरेज करने के लिए और बाय कर सकता हूं। चलिए सर हम टिल को भी देखते हैं कि टिल का क्या कंडीशन चल रहा है। टी आई एल ओके, और टी आई एल क्या है इसका, तिलक नगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड ना, वही तो है टी आई एल मेरे ख्याल से टिल, फिर भी मैं फिर से चेक करना चाहूँगा। बिल्कुल टी आई एल पे आपने यही है तिलक नगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड है, आपने ख़रीदा है, जो आपका प्राइस है वो है साठ के साठ शेयर लिया एट the rate. Sir ये 60 शेयर लिया 350, ये शेयर नहीं है, पूरा नाम आपने लिखा नहीं है, ये थोड़ा सा दिक्कत दिखेगा। T I L, T I L में टाइप करता हूँ तो वही तिलक नगर इंडस्ट्री आता है, 350 तो उसका कभी भाव नहीं था सर, अब ये देखना पड़ेगा मुझे, माफ़ी चाहूँगा सर, ये टी आई एल वो स्टॉक्स नहीं है शायद, आ, मैं पता नहीं कर पा रहा हूँ, यहाँ पे मिल भी नहीं रहा है। और मैं अगर गूगल पर सर्च करता हूँ तो ये मुझे टी आई एल शायद यही स्टॉक्स होगा जो आपने लिया होगा मेरे ख्याल से। इसका नाम है ट्रैक, टेक्नोलॉजी इनोवेशन लिमिटेड करके है ना। इसके चार्ट, इसका टी आई एल ओवरसीज, ओवरसीज़ का है, इसके चार्ट नहीं आ रहे वहाँ पर।
अगर ये स्टॉक है और आपने 350 पे लिया है, ठीक है, तो इसके चार्ट जब तक नहीं खुलेंगे, जब तक यहाँ पे चार्ट नहीं दिखेगा सर ना, मैं कुछ यहाँ पे बता नहीं पाऊँगा। इसका पूरा नाम है टेक्नोलॉजी इनोवेशन लिमिटेड करके कुछ नाम है और वो, वो आ नहीं रहा है टेक्नोलॉजी। मैं फिर से एक बार चेक करता हूँ आपके लिए, और अगर मिलता है तो मैं कोशिश करता हूँ, क्योंकि जब तक चार्ट नहीं दिखेगा नहीं नहीं बता पाऊँगा। टी आई एल भी अगर देखता हूँ तो टी I L से सिर्फ मुझे तिलक नगर इंडस्ट्रीज लिमिटेड ही नज़र यहाँ पे आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ मैं, अगर ये स्टॉक है, यही स्टॉक है आपके पास में, तो अभी मैं इस पर कोई राय नहीं दे पाऊँगा ईमानदारी पूर्वक। क्यों? कारण कि इसके चार्ट जब तक नहीं दिखेंगे तब तक मैं नहीं बता पाऊँगा। ऊपर जाने के लिए अगर इसको एवरेज भी करना है तो आप 185 के ऊपर एवरेज करिएगा, फिलहाल मत करिएगा। 185 के ऊपर निकल जाए तभी एवरेज करिएगा, अदरवाइज मत करिएगा, अभी छोड़ दीजिए उस स्टॉक्स को। तो ये है मेरा व्यू विशाल जी आपके स्टॉक्स पर। और टी आई एल पर मैं थोड़ा माफ़ी चाहूँगा क्योंकि चार्ट मेरे सामने ओपन नहीं हो पा रहा है, आ, वो दिख ही नहीं रहा, वह तिलक नगर इंडस्ट्री दिखा रहा है और वो प्राइस मैच ही नहीं कर रहा है। तो आगे बढ़ूंगा, अगला सवाल। और अगला सवाल है आ, केशव मिश्रा जी समस्तीपुर बिहार से लिख रहे हैं कि ज़ेरोधा में स्विंग Trading के लिए एसएल कैसे लगाए, रोज़ सुबह टिपिन से लॉगिन का लगाना पड़ता है। सर लगाना तो पड़ेगा। एक जी टी टी ऑर्डर आता है सर, ध्यान से सुनिए, एक जी टी डी टी, ठीक है, G T D T order आता है, ठीक है, ज़ेरोधा में ये ऑप्शन है, आप इस ऑप्शन का यूज़ करिए, ठीक है। इस ऑप्शन में होता क्या है, इसका बेसिक पहले आप समझ लीजिए। इसमें 60 दिन से लेके 90 दिन का वैलिडिटी होता है। कितने दिन का ये ऑर्डर वैलिडिटी होता है? 60 दिन से 90 दिन का, ठीक है। यानी कि अगर आप किसी स्टॉक्स पर अगर लगा देते कि ये 60 रुपये पर आ जाएगा तो बेच दीजिएगा, तो वो क्या करेगा, जीटीटी ऑर्डर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जीटीटी ऑर्डर आपको सेलेक्ट करना है, ऑर्डर सेक्शन में जाएंगे, ऑर्डर टाइप में तो जीटीटी ऑर्डर रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पे वो 60 से 90 दिन के बीच में अगर ये आपका प्राइस आया जो आपने लगाया, वो आपका ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा, आपका ऐसा लग जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। तो इस ऑर्डर को यूज़ करेंगे ना तो इसके लिए आपको रोज़ रोज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, टी पिन लगाने का रोज़ रोज़ ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जीटीटी ऑर्डर आप ज़रूर आप जाके सर्च करिए, मिल जाएगा। सेकेंड सवाल है आपका, थिरुमलाई केमिकल लिया था एक सौ अड़सठ रुपये पचासी पैसे पर, अभी एक सौ उनासी के अप्रोक्स है और मेरे एनालिसिस के according up trend flag pattern बना के बढ़ रहा है। ओके, ठीक है। टारगेट क्या रखें? आपके गाइडेंस और अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग एच डी बी एल छप्पन पैंतीस पर लिया है, इसका टारगेट और एस एल क्या होना चाहिए? एस एल तो मैंने ऑलरेडी शायद वीडियो में बताया और नहीं भी बताया होगा तो इसलिए नहीं बताया होगा कि एच डी बी एल में आप समझ लीजिए कि एस डी बी एल एक लॉन्ग टर्म स्टॉक है। क्यों? क्योंकि ये वाइन बनाती है ना, ये दारू बनाती है, ये विस्की बनाती है, ये बियर बनाती है। तो बियर एक दिन तो पियेंगे नहीं, वाइन एक दिन तो पियेंगे नहीं, शॉर्ट टर्म में भी नहीं पियेंगे। ये तो हमेशा खुशी में भी पीता है लोग, गम में भी पीता है। तो ऐसे स्टॉक्स को ना हमेशा ज़्यादा टाइम के लिए होल्ड करना चाहिए।
और ज़्यादा टाइम में होल्ड करके अगर बैठते हैं बढ़िया से तो आपको ये ज़्यादा पैसा भी बना के एच डी बी एल देता है। अभी आपने देखा होगा एच डी बी एल में मूवमेंट भी अच्छा खासा आया हुआ है। फिर भी हम, मैं आपके लिए चार्ट देखूंगा। थिरुमलाई केमिकल एक सौ अड़सठ पर लिया है और अभी एक सौ उनासी चल रहा है, तो इसका टारगेट और एसएल। चलिए थिरुमलाई केमिकल सर बेहतरीन मूवमेंट आया है थिरुमलाई केमिकल में, एक बेहतरीन ब्रेकआउट आया है थिरुमलाई केमिकल में, तैनवाला केमिकल में, इस सब में स्टॉक्स में एक अच्छा बेहतरीन ब्रेकआउट मिला है। 180 के आसपास चल रहा है, 168 के पास आपने लिया है। स्टॉप लॉस 170 लगा लीजिए, छोटा सा स्टॉप लॉस लगा लीजिए और एक बार उम्मीद करिए कि ये 185 को ब्रेक करते, देन ये 200 का टारगेट का आप वेट कर सकते हैं थिरुमलाई केमिकल में। और दूसरा स्टॉक्स है आपके पास एच डी बी एल, जो मैंने बताया था वीडियो में, थोड़ी सी जो पीली है उस स्टॉक्स में मैंने इसी केमिकल, इसी स्टॉक्स के बारे में बताया था। और ये है वाइन बनाने वाली कंपनी एच डी बी एल। अभी अच्छा खासा इसमें ब्रेकआउट मिला, देखिए ज़बरदस्त ब्रेकआउट तोड़ के ऊपर गया है और शानदार। मैं इसी रेंज का ब्रेकआउट का वेट कर रहा था कि ये अगर आएगा, मेरा तो टारगेट भी आ गया एच डी बी एल में एक्चुअली, है ना, तो टारगेट भी आ गया। अभी आप इसको अभी सर्किट मारा हुआ है ये स्टॉक, अभी सर्किट में तो ऐसे भी नहीं बेचेंगे, मंडे को देखेंगे कि ये सर्किट खुलता है कि नहीं। मेरे ख्याल से अभी इसको बेचना सही समझदारी का काम नहीं होगा। आप होल्ड रखिए ऊपर, ऊपर के साइड में, अगर ये 58, 57 ब्रेक करता है तो 60, 62 तक के टारगेट एच डी बी एल आपको दिखाने की क्षमता रखता है। एच डी बी एल के बाद आपने पूछा है कि आप किस ई एम ए को एस एल मान सकते हैं। सर जो भी स्टॉक, जो भी ई एम ए के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है उससे नीचे वाला ई एम ए को पकड़ लीजिए, सीधी सीधी समझिए, जो भी ई एम ए को स्टॉक्स ट्रेड कर रहा है, ऊपर ट्रेड कर रहा है, उसके नीचे वाले ई एम ए को पकड़ लीजिए, ये सीधा सीधी फंडा है। नहीं तो आप 50 डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को एस एल मान के चलते हैं। ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है सर केशव जी, मैं बता दूं ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है, ठीक है, कि ये मेरा स्टॉप लॉस होगा, ये किताब में ऐसा कोई लिखा नहीं कि 50 डे का होगा, 100 डे का होगा, 2, ऐसा कुछ भी नहीं है। मान लेता हूँ आप ये 100 डे के ऊपर चल रहा है तो इसके नीचे 50 डे वाला होगा ना, तो 50 डे का एसएल मान लेंगे। अगर 50 के ऊपर चल रहा है तो इसके नीचे 26 वाला होगा, 20 को मान लेंगे, तो नीचे वाला को ही एसएल पकड़ के आप चल सकते हैं। लेकिन ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है। यहाँ पे देखना कि आपके रिवॉर्ड के ऊपर ही वो एसएल आ रहा है कि नहीं। अगर आपका रिवॉर्ड के ऊपर एसएल आ रहा है तो और भी बेहतरीन बात है। अच्छा, कुछ फीडबैक भी इन्होंने दिया है, लिखा है आपके Live Trading वीडियो से कवर ऑर्डर लगाना सीखा। Thank you sir, welcome welcome, बहुत बढ़िया। उम्मीद करता हूँ आप फीडबैक कमेंट के सेक्शन में ज़रूर देंगे, वीडियो कमेंट सेक्शन में। मैं अपने नए व्यूअर को बता दूं कि लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आप RK trading mobile app को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से एंड्रॉयड वर्जन, और साथ ही टेलीग्राम चैनल पर भी कॉल मिलते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक अवेलेबल है। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल की तरफ, और अगला सवाल है घनप्रीत सिंह जी ने चंडीगढ़ से लिखा है, hope you are well by the grace of God and leading a peaceful and healthy life. Thank you sir. अब इनका सवाल है, there were few stocks lying in my portfolio which I bought with my father's concern consent when he was alive. After that we never looked at those stocks. Few days back I just checking my portfolio and found this holding. अच्छा, इन्होंने इनके फादर के टाइम का ही कुछ स्टॉक्स रखा हुआ है और काफ़ी दिनों बाद इन्होंने इन स्टॉक्स को देखा है। थ्री पी लैंड है, क्वांटिटी नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस क्वांटिटी दस रुपये सत्तर पैसे पे खरीदा है जुलाई 2017 में। अंबर इंटरप्राइजेस को एक हज़ार क्वांटिटी सात सौ छियानवे चालीस पर खरीदा है जून 2018 में। एस ओ टी एल नौ सौ तिरानवे रुपये को के भाव पे चार सॉरी नौ सौ तिरानवे क्वांटिटी को खरीदा है चार सौ बावन रुपये पंचानवे पैसे पे 2016 में। B E P L quantity ग्यारह हज़ार तीन सौ पचासी क्वान्टिटी खरीदा है छब्बीस रुपये पैंतीस पैसे पे मार्च 2000 में। Please give your valuable view whether I should hold और देम फर्दर सेल देम। देखिए, सबसे पहले तो बी ई पी एल पर बात करेंगे। 2000 ईस्वी यानी कि अभी 2021 चल रहा है, 21 साल हो गए सर। देखिए 21 साल से, सबसे पहले धैर्य की बात है, 21 साल से इस स्टॉक्स को बी ई पी एल का नाम बहुत सारे व्यूवर को नहीं समझ में आ रहा होगा तो बता दूं, भानु भानुशाली इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड है, भानुशाली इंजीनियरिंग। तो ये दो इक्कीस साल से होल्ड करके चल रहे हैं, छब्बीस रुपया पचासी पैसे पर इन्होंने अपने पिताजी के टाइम में इन्होंने लिया हुआ था, पिताजी भी शायद में थे। तो देखिए इन्होंने छब्बीस पैंतीस पे लिया था। तो हम लोग चलते हैं भानुशाली इंजीनियरिंग को देखने के लिए कि क्या रिजल्ट अभी इनके पास आ रहा है। बेहतरीन मूवमेंट में है, बेहतरीन स्टॉक्स भी अच्छा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और भानुशाली इंजीनियरिंग देखिए, मैंने भी कुछ रिसर्च करके रखा था, एक सौ बहत्तर रुपये sir, sorry Bhanushali engineering polymers limited है, एक सौ बहत्तर रुपये का छब्बीस रुपये का स्टॉक एक सौ बहत्तर रुपये पे आ चुका है और ग्यारह हज़ार नौ सौ पचासी क्वांटिटी इनके पास है, ग्यारह हज़ार तीन सौ पचासी क्वांटिटी है, छब्बीस रुपये के भाव पे लिया हुआ एक सौ बहत्तर रुपये। सबसे पहले तो हार्दिक बधाई, अच्छा खासा प्रॉफिट में। और ये प्रॉफिट कैसे बना? ये रॉकेट साइंस से प्रॉफिट नहीं बना, ये, ये बाय सेल करके नहीं बना, ये कैसे बना? ये होल्ड करके बना। क्या एकदम स्टॉक्स को खरीद के उस पर बैठने से, बैठ गए, उस पर सवारी करने से ये पैसा बना। लंबे समय तक सवारी किया है इन्होंने, 21 साल का सवारी किया है इस स्टॉक्स का, तब जाके ये इस भाव पे पहुंच पाया। अगर आप कैलकुलेशन करके, मेरे व्यूवर को मैं बता दूं, मैं कैलकुलेशन करके अगर दिखाना चाहूं तो बीच में डिविडेंड जो दिया होगा तो डिविडेंड का आप प्राइस छोड़ दीजिए। अगर ग्यारह हज़ार तीन सौ पचासी इंटू वन सेवेंटी टू को पकड़ते हैं तो कितने का प्रॉफिट इनको हो रहा है देख सकते हैं, उन्नीस लाख अंठावन हज़ार दो सौ बीस रुपये हो गए, उन्नीस लाख अंठावन हज़ार दो सौ बीस रुपये। इन्होंने लगाया कितना था इस बात को समझिए, ग्यारह हज़ार तीन सौ पचासी इंटू छब्बीस रुपये पचासी इंटू छब्बीस रुपये पचासी पैसे के भाव पे शायद इन्होंने लिया था, और छब्बीस रुपये पैंतालीस पैसे के भाव पे इन्होंने लगाया था तीन लाख एक हज़ार एक सौ तैंतीस रुपये है ना। और आज के भाव पे जो इनका रेट हो गया 3 लाख के जगह पे, वो कितने का रेट हो गया आपके सामने अभी मैं फिर से कैलकुलेट कर देता हूँ, इंटू वन सेवेंटी टू, तो प्राइस आ रहा है उन्नीस लाख अंठावन हज़ार। कितना आ रहा है? उन्नीस लाख अंठावन हज़ार। 3 लाख का पैसा 19 लाख बन गया। ये इतना पैसा बना कैसे बना? होल्ड करने से ना दोस्तों। मैं अपने व्यूवर को बताना चाहूँगा कि यही पावर आता है, होल्डिंग पावर अगर आपके पास है, अच्छा स्टॉक्स आपने सेलेक्ट कर रखा है, आपको पैसा देगा। टाइम लगेगा, बीच में मार्केट कोरोना काल क्या क्या काल आया, 2008 का क्रैश भी हो गया, 2000 ईस्वी में इन्होंने लिया और 2008 में मार्केट क्रैश भी हो गया, रिसेशन आ गया, फिर भी ये टिके रहे। सबसे बड़ी बात है ये, सबसे बड़ी बात है कि 2008 में क्रैश आने के बाद भी ये टिके रहे और आज स्टॉक्स इतना गुना प्रॉफिट बना के उनको दे रहा है। सर आप बने रहिए भानुशाली इंजीनियरिंग में, आप होल्ड करिए भानुशाली इंजीनियरिंग में। एक छोटा स्टॉप एक सौ साठ रुपये का लगा लीजिए, होल्ड करिए। 180 के ऊपर अगर ये निकलता है तो 190 या 200 तक के टारगेट और भी ऊपर के टारगेट आपको भानुशाली इंजीनियरिंग दिखा सकता है घनप्रीत जी। तो सबसे पहले तो आपके होल्डिंग पावर की कैपेसिटी जो है, पेशेंस है, उसका बहुत बहुत मैं फ़ैन हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त आप पावर रखते हैं होल्ड करने का, पेशेंस के साथ बैठने का, चाहे क्रैश हो जाए मार्केट, चाहे कुछ हो जाए, स्टॉक्स अगर अच्छा है, भरोसा रहता है उस पर, तो बिल्कुल टिका रहना चाहिए, बने रहने चाहिए, उसमें कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सारे लोगों को मैं बोलता हूँ कि क्वालिटी स्टॉक सेलेक्ट करेंगे तो मार्केट गिरेगा। आया ना, 2000 ईस्वी में इन्होंने लिया था, 2008 में सबसे बड़ा क्रैश हुआ था, रिसेशन आ गया था, आर्थिक मंदी आ गई थी, दुनिया भर के बाज़ार चौपट हो गए, अमेरिका का बाज़ार चौपट हो गया, अमेरिका के बड़े-बड़े बैंक दिवालिया घोषित हो गए, भारत में भी खराब स्थिति हो गई, फिर भी ये टिके रहे और आज इतना ज़्यादा पैसा बन रहा है। तो बने रहे अभी इस स्टॉक में। एस ओ टी एल नौ सौ तैंतीस के भाव पर नौ सौ तिरानवे क्वान्टिटी लिया, चार सौ बावन पे पंचानवे पे। तो चलिए हम लोग एस ओ टी एल को भी देखेंगे कि एस ओ टी एल में अब इनको क्या करना चाहिए। एस ओ टी एल ये आ गया स्टॉक्स, और S O T L Savita oil technology, चलिए चार सौ बावन रुपये पंचानवे पैसा, चौदह सौ छियासी रुपये, चौदह सौ छियासी रुपये साठ पैसे चल रहा है। कब इन्होंने ख़रीदा था? 2016 ईस्वी में, यानी 5 साल पहले इन्होंने ख़रीदा था। ठीक है, 5 साल पहले ख़रीदा था चार सौ बावन रुपये पंचानवे पैसे में, और आज का भाव है चौदह सौ छियासी। शानदार। आप सर एक छोटा स्टॉप लॉस लगा लीजिए चौदह सौ तीस रुपये का। अगर ये 1430 को नीचे काटता है तब तो आप प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, अदरवाइज ऊपर अगर ये वापस से 1510 अगर एक बार ब्रेक कर गया तो ये वापस 1550 से लेके 1600 तक के टारगेट सविता ऑयल टेक्नोलॉजी यानी एस ओ टी एल आपको दिखाएगा। और भी स्टॉक्स है इनके पास। अंबर इंटरप्राइजेज 1000 क्वांटिटी इन्होंने सात सौ छियानवे चालीस पे लिया था, तो अंबर इंटरप्राइज तो बेहतरीन स्टॉक है, सात सौ छियानवे चालीस। चलिए हम लोग देखते हैं अंबर इंटरप्राइजेज को।
अंबर इंटरप्राइजेस सात सौ छियानवे चालीस पे लिया था, अभी प्राइस तीन हज़ार रुपये चल रहा है। सात सौ छियानवे रुपये का स्टॉक्स तीन हज़ार रुपये हो गया, हालांकि ऊपर और भी गया था, छत्तीस सौ तक ये गया था मार्च 2021 में। और इन्होंने लिया कब था इस बात की भी जानकारी होनी चाहिए, 2018 में, तीन साल पहले मात्र लिया था। तीन साल में क्वांटिटी क्वालिटी स्टॉक सात सौ छियानवे से लगभग लगभग इस इन्होंने चार सौ परसेंट, साढ़े तीन सौ परसेंट का मुनाफा कमाया। तो बेहतरीन तरीके से आप बने रहिए अंबर इंटरप्राइजेज में। और एक बार हम लोग फिर से चार्ट देखेंगे। अंबर इंटरप्राइजेज के चार्ट जो बता रहा है सर वो है कि जब तक ये अट्ठाईस सौ सत्तर, अट्ठाईस सौ पचास के ऊपर टिका हुआ है टेंशन नहीं लेना है। एक बार अगर वापस तीन हज़ार अस्सी, इकतीस सौ के ऊपर अगर ये निकल जाए तो बत्तीस सौ और बत्तीस सौ पचास, तैंतीस सौ ये सारे टारगेट फिर से आपको अंबर इंटरप्राइजेज दिखा सकता है। तो आप होल्ड कर लें स्टॉप लॉस के साथ। थ्री पी लैंड आपने लिया है एक दस रुपये सत्तर पैसे पे, नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस क्वान्टिटी। तो चलिए हम लोग थ्री पी लैंड को देखेंगे और ये आ गया आपके पास थ्री पी लैंड। चलिए ये आया और आपने लिया दस रुपये सत्तर पैसे पे, अभी सोलह रुपये पचपन पैसे चल रहा है। और इन्होंने कब लिया था इस बात की भी जानकारी दो, दो हज़ार सत्रह में लिया था, चार साल हुआ है, जुलाई में लिया हुआ था इन्होंने। तो अभी भी यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बन रहा है, इनको कोई दिक्कत नहीं। हाँ, एक स्टॉप लॉस अगर आप पंद्रह रुपये का लगा के रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अठारह रुपये के ऊपर निकलने पर और भी बेहतरीन मूवमेंट आपको थ्री पी लैंड में देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले मैं अपने व्यूवर को बताना चाहूँगा कि देखिए ये होल्ड अच्छी कंपनी को सिलेक्शन के बाद अगर आप उस पर बैठते हैं, होल्ड करके बैठते हैं तो ही आप ज़्यादा पैसा बनाते हैं। क्योंकि Trading, मैं हमेशा कहता हूँ, Trading से आप पेट भर सकते हैं, जेब खर्च निकाल सकते हैं, पॉकेट खर्च बन कर सकते हैं, लेकिन धनवान नहीं बन सकते, रिच नहीं बन सकते। रिच कैसे बनते? इन्वेस्टमेंट से, होल्डिंग लेने से, पोर्टफोलियो बना के बैठने से, और वो भी लंबे समय में। ठीक है, लोग यहाँ सोच तो लेते हैं कि 20 साल के लिए पोर्टफोलियो बना, बनाना है, और जैसे ही मार्केट 20 दिन गिर जाता है तो उनको लगता है कि आ ये क्या हो गया। आप हमेशा बिलीव रखें, अच्छी चीज़ें अगर आपने सेलेक्ट किया है तो वो गिरा है, वो गिर के फिर खड़ा हो जाएगा और उसमें टेंशन आपको नहीं लेना है। तो घनप्रीत जी को सबसे पहले मैं मुबारकबाद दूंगा इतना अच्छा कैपेसिटी होल्डिंग रखने का और इतना पेशेंस रखने का। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल की तरफ। और अगला सवाल है, सूरज जी ने बीकानेर से लिखा है, सर बाय या सेल आप करते हैं और वो भी एक हज़ार बारह सौ के कीमत का शेयर में, और एसएल लगाते हैं दो रुपये से तीन रुपये, एसएल हिट हो जाता है, फिर उसी के आसपास अगेन ट्रेड उसी साइड का कर लेते हैं, ये कह के कि एसएल हिट हो गया फिर भी ट्रेड लूँगा, यानी आपका ये कॉन्फिडेंस सर कहाँ से आता है? सर लेवल शायद सभी ट्रेडर अपनी ओर से निकालते हैं, किंतु एसएल के बाद नर्वस हो जाते हैं। आप आशा का पुनर्जागरण उस ट्रेड में भर देते हैं क्या? ये कोई दवाई या वैक्सीन से संभव है? सर अपनी एनालिसिस, ये जो अपनी एनालिसिस होता है और अपना प्रैक्टिस, इसके पीछे एनालिसिस करने से सिर्फ नहीं होता, लेवल निकाल लेने से कोई बड़ी बात नहीं है, लेवल तो कोई भी निकाल लेंगे, लेकिन उस लेवल पे कितना आपको भरोसा है, उस लेवल पे कितना कॉन्फिडेंस आपको, ये कैसे बिल्डअप होता है सूरज जी, ये सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टाइम प्रैक्टिस का नतीजा है, लॉन्ग टाइम हिस्ट्री रिपीट का नतीजा है, लॉन्ग टाइम पेशेंस का नतीजा है, लॉन्ग टाइम चार्ट स्टडी का नतीजा है, जिस पर एसएल कटने के बाद भी एंट्री करता हूँ और वो सारे प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाते हैं। आप मेरे, आप लोग मेरे Live Trade के वीडियो से देखते होंगे। एसएल मेरे बहुत छोटे होते हैं और कभी-कभी तो वो कटते भी नहीं हैं, मैक्सिमम टाइम वो वहीं से निकल जाता है जहाँ पर से मैं लेता हूँ, ऊपर की साइड में चला जाता है, या अगर सेल किया हुआ रहता हूँ तो नीचे आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें लोग सोचते हैं कि ट्रेनिंग लेने के बाद वो पैसा कमा लेंगे। मैं सबको कहता हूँ किसी की भी ट्रेनिंग लीजिए, कहीं भी ट्रेनिंग लीजिए, आप पैसा तब तक नहीं कमा सकते जब तक कि आप ट्रेनिंग लेने के बाद उस पर मल्टीपल थाउजेंड करोड़ बार, एकदम मैं करोड़ वर्ड यूज़ करूँगा, क्योंकि दिन भर में हम कितना काम करते हैं और वो कब करोड़ों की गिनती में पहुँच जाता है। सालों तक अगर आप प्रैक्टिस करते रहिए तो पता चलता है लाखों करोड़ों बार आप उसको ट्राई कर चुके हैं। डेली अगर आप बोलते रहते हैं कोई चीज़ तो कितना करोड़ बार वर्ड को रिपीट कर चुके होते हैं। इसी तरह हम डेली चार्ट को देखते रहते हैं तो अभी तक कितना लाखों बार चार्ट देख चुके होंगे, कोई गिनती है क्या इतना सालों में? नहीं ना, न कोई गिनती नहीं। कितना प्रैक्टिस किए होंगे, कितना ट्रेड किए होंगे, कोई गिनती है? कोई गिनती नहीं है उसकी, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपके प्रैक्टिस से होता है सर, और ये बड़ी साइकोलॉजी वाली चीज़ है। अगर वो जब प्रैक्टिस से ही कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, ये इसकी मैं हमेशा कहता हूँ कॉन्फिडेंस बढ़ाने की कोई दवाई मार्केट में नहीं बनी है। मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, कोई दवाई नहीं कि दो चम्मच सुबह पिलाया, दो चम्मच शाम पिलाया, कॉन्फिडेंस आ गया, ऐसा कोई दवाई नहीं बना है। आगे पता नहीं बनेगा कि नहीं बनेगा, लेकिन अभी तक तो, तो नहीं बना है कॉन्फिडेंस की दवाई। तो कॉन्फिडेंस की दवाई क्या है? वो है आपका प्रैक्टिस, आपका एनालिसिस, अपने एनालिसिस पर बिलीव करना। मैं सबको कहता हूँ, लोग मुझसे लेवल निकाल के भेज देते हैं, कहते हैं सर जी क्या लेवल सही है? मैं कहता हूँ आप बिलीव करिए अपने एनालिसिस पे कि आपका ये लेवल सही है और ट्रेड मारिए कॉन्फिडेंटली, मार्केट खुद बता देगा कि आप सही हैं या गलत। तो वो सारी चीज़ें प्रैक्टिस से होती है सर, सारी चीज़ें एनालिसिस के बाद उस पर बिलीव के साथ ट्रेड करने से और कंटिन्यू मोर देन लंबा समय तक प्रैक्टिस करने से वो सारी चीज़ें बिल्डअप हो जाती है। धीरे धीरे टाइम लगता है लेकिन हो जाता है। ये जो नए ट्रेडर लोग होते हैं जिनको साल भर भी नहीं हुआ था मार्केट में, अगर उनको मैं ये बात बताता हूँ तो उनको थोड़ा सा बुरा भी, हर्ट भी फील हो जाता है। अभी भी रिसेंटली इधर कुछ कॉल आए थे मुझे, तो एक बंदा ज़बरदस्ती घुसना चाह रहा था मार्केट में, वो स्टूडेंट था, कुछ काम भी नहीं कर रहे थे, वो बैकअप भी नहीं था। मैंने उनको समझाया कि भाई मैं आपको साफ़ सुथरा बताता हूँ कि आप इस मार्केट में नहीं अभी कर पाएंगे, अभी का जो सिचुएशन है, पहले एक बैकअप तैयार करिए। जब तक आप बैकअप तैयार नहीं करेंगे और उस छोटे से कैपिटल से डायरेक्ट अर्निंग करना चाहेंगे, जो भी आपका कैपिटल है पाँच हज़ार दस हज़ार, तो वो सारा कैपिटल मार्केट आपका ले लेगा। पहले बैकअप करिए और पहले सीखिए, प्रैक्टिस करिए, कहीं से भी कुछ भी करिए लेकिन प्रैक्टिस करिए, चाहे यूट्यूब चैनल देखिए, चाहे जैसे करिए, लेकिन करिए प्रैक्टिस ज़रूर। और जब वो प्रैक्टिस कर लेंगे तब आप उस पैसे से कमाइए, पैसा लगाइए छोटा छोटा क्वांटिटी से, तो ही आप टिकेंगे, अदरवाइज नहीं टिक पाएंगे। डायरेक्ट कमाने आ जाएंगे तो आपको डायरेक्ट मार्केट बाहर कर देगा। ये हकीकत है, लोग नहीं सुनना। मैंने उनको ये भी कहा, मैं जानता हूँ कि आप मेरा ये बात नहीं मानेंगे, आप फिर किसी दूसरे को फ़ोन करेंगे और कहेंगे कि मुझे ट्रेड करवा दो, ट्रेड करवा दो। हैं, मैं ऐसा नहीं करवा सकता, क्योंकि मुझे पता है कि आपने प्रैक्टिस नहीं किया है, आपने कुछ देखा नहीं है, आप सीधे कमाना चाह रहे कमाना चाह रहे हैं। और मार्केट से अगर कमाना इतना ही आसान होता तो सारे लोग कमाते, सारे लोग यही काम करते हैं ना, लेकिन लोग नहीं कर पाते हैं, बहुत कम लोग ही कर पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो सारी चीज़ें अपने आप अंदर डेवलप हो जाती है। अब बढ़ता हूँ इनका सवाल, और इनका सवाल है कि रिलायंस 50 शेयर खरीदा है दो हज़ार एक सौ बहत्तर पर, about one month ago for swing now इक्कीस सौ पर हो गया, यानी बहत्तर पॉइंट नीचे हो गया। What should be done, hold और sell? I can hold it now for ten, दस दिन और ये होल्ड कर सकते हैं बस, अगर ये गया तो ठीक, नहीं गया तो कोई बात नहीं। तो चलिए चेक करते हैं हम लोग रिलायंस के चार्ट को, कोई दिक्कत नहीं है रिलायंस के जैसा स्टॉक्स में। रिलायंस अभी थोड़ा एक साइडवेज जोन में चल रहा है, एक बाउंस आता है फिर उसी जगह पे रिलायंस घूम के आ जाता है। तो स्टॉक्स ख़राब नहीं है, लेकिन और चार्ट भी इसका ख़राब नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि रिलायंस का चार्ट भी बिल्कुल ख़राब नहीं है, आप नज़र रखिए सर। रिलायंस जब तक एक दो हज़ार पचास के ऊपर जब तक रिलायंस टिका है तब तक आप टिके रहिए। 2050 के ऊपर निकल जाएगा आप निकल जाइएगा, यानी स्टॉप लॉस 2050, 2135, 2140, इसके ऊपर अगर रिलायंस निकला तो 2200, 2250 तक के टारगेट फिर आपको रिलायंस दिखा देगा। तो ये है आपके सवाल पे मेरा अपना व्यू। पसंद आए तो कमेंट करके मुझे फीडबैक जरूर दें वीडियो के कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल, और अगला सवाल है उमेश कुमार जी झारखंड से लिख रहे हैं। उमेश कुमार जी झारखंड से लिख रहे हैं कि ला ओपाला बाय किया है दो सौ पचहत्तर रुपये इक्यानवे पैसे पे पाँच सौ क्वान्टिटी, एस एल और टारगेट क्या होगा? तो चलिए ला ओपाला ओ आर जी इन्होंने खरीदा हुआ है, हम लोग इसके चार्ट देखेंगे ला ओपाला का, और ये ला ओपाला का स्टॉक्स आ गया आपके सामने, और इन्होंने 500 क्वांटिटी खरीदा हुआ है। इनका बाइंग प्राइस है दो सौ पचहत्तर इक्यानवे दो सौ तिहत्तर के आसपास है। सर स्टॉप लॉस 260 का लगेगा, और एक बार ये 280 ब्रेक हो गया, याद रखिए स्टॉप लॉस 260 का, 280 ब्रेक हो गया तो 290 से 300 तक के टारगेट आपको ला ओपाला ओ आर जी में देखने को मिलेगा उमेश जी।
आगे बढ़ूंगा उमेश जी के बाद अगला सवाल है, और अगला सवाल है आशुतोष जोशी जी ने भेजा है अकोला महाराष्ट्र से। इनका कहना है, सवाल है कि आईबी रियल इस्टेट 50 शेयर को एक सौ चालीस, एक सौ चालीस रुपये पे शॉर्ट टर्म के लिए खरीदा, क्या होगा टारगेट? एनटीपीसी 30 शेयर खरीदा है एक सौ तेईस रुपये पे, एसएलएन टारगेट क्या होगा? अब ये कुछ लिख रहे हैं वो पढ़ लेते हैं। आप जो सिखाते हो उसे फॉलो करने की कोशिश करता हूँ, thank you sir. अपने खुद के रिस्क पर सीखने के लिए आईबी रियल एस्टेट लिया है। मेरे अंदाज से ये स्टॉक ने 138 के पास एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न तोड़ा जो उसका पुराना रेजिस्टेंस था, अब वो अपना सपोर्ट बना। दूसरा रेजिस्टेंस एक के पास है, उसे कल ब्रेक किया, अब होल्ड करता है या नहीं वो देखूंगा। बहुत बढ़िया, प्रैक्टिस करते रहिए। यही मैं भी कह रहा था सूरज जी के सवाल पर, पिछला आपके जस्ट पीछे सवाल पर एक सवाल पहले, कि प्रैक्टिस ही सब कुछ है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो ही आप कर पाते हैं, सिर्फ ट्रेनिंग से नहीं होगा, आपको उसके ट्रेनिंग के बाद बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी करना पड़ता है। फिलहाल आपके शेयर आईबी रियल एस्टेट 50 शेयर आपने 140 पे ख़रीदा है, इसका ज़रा हम लोग चार्ट देख लें। और आईबी रियल एस्टेट और इंडिया बुल रियल एस्टेट ये है आपका, और इंडिया बुल रियल एस्टेट का प्राइस देखिए शानदार तरीके से बेहतरीन है, मूवमेंट है 170 पर चल रहा है। आपने ख़रीदा है, जो प्राइस है आपने लिया हुआ है एक सौ चालीस के भाव पे लिया, बहुत बढ़िया, 20 पॉइंट आपको यहाँ से मिल रहा है। 140 पर लिया, 20 स्टॉप लॉस लगा लीजिए एक सौ बावन से पचपन रुपये के आसपास का एक स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड रखिए। अगर ऊपर एक सौ पचहत्तर के ऊपर निकलता है, एक सौ तिहत्तर चौहत्तर के ऊपर, तो 180 तक के टारगेट आपको फिर से इंडिया बुल रियल एस्टेट में देखने को बनेगा। बहुत बेहतरीन सिलेक्शन किया आपने, मुबारक हो इसके लिए आशुतोष जी। आगे बढ़ूंगा आशुतोष जोशी के बाद जी जो है अगला सवाल है उनका है जूनागढ़ गुजरात से मयंक जी लिख रहे हैं। मयंक जी का सवाल है कि मैंने यू टी आई आठ सौ निन्यानवे में बाय किया है, टारगेट क्या हो सकता है? सबसे पहले हम लोग यू टी आई को देखेंगे कि क्या है टारगेट। आठ सौ निन्यानवे पे इन्होंने यू टी आई को लिया हुआ और यू टी आई और यू टी आई का स्टॉक्स तो ऐसा यू टी आई है या कोई और स्टॉक्स है? बी एफ यूटिलिटीज़ है, यू टी आई मैं पहले भी यही सोचा था कि यू टी आई या यू टी ये यू टी आई करके तो कोई स्टॉक्स नहीं है, लेकिन फिर भी चेक कर लेता हूँ एक बार आपके लिए। यूटीआई एसेट मैनेजमेंट होता है ना, या यूटीआई एसेट मैनेजमेंट, ये जो है ना ये वाली कैंडल छोड़ दीजिएगा, 24 जुलाई ये मॉक Trading का है। तो आपने लिया हुआ है, बहुत बढ़िया। यूटीआई को आपने लिया है कितने के भाव पे? आपने यूटीआई को लिया है सर आठ सौ निन्यानवे पे, और अभी जो प्राइस चल रहा है क्लोजिंग 917 के आसपास में चल रहा है, बहुत बढ़िया। तो आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट में हैं, आप अभी इसको होल्ड करके चल सकते हैं। आप इसको होल्ड करके चलिए ऊपर की साइड में नौ सौ रुपये का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए, और वापस से अगर वो ब्रेक करता है अप साइड में अगर यूटीआई 950 को, तो आप होल्ड करेंगे थाउजेंड थाउजेंड फिफ्टी तक के टारगेट आपको दिखा सकता है।
और इनका अगला सवाल है कि भाई आप, आपकी स्टॉक मार्केट की जर्नी के बारे में एक वीडियो बनाओ, means how to start etcetera, थोड़ा मोटिवेटेड होगा। सर मैं कई बार छोटे छोटे पार्ट्स में अपने बारे में बताता रहता हूँ, अगर आप मेरे फॉलोअर हैं अगर आप तो ज़रूर सुनते होंगे। हालांकि मैंने कई बार बताया भी बीच बीच में है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोशिश करूँगा। देखिए मोटिवेशन लेने के लिए किसी ट्रेडर का मोटिवेशन लेने से अच्छा है कि आप बड़े-बड़े महापुरुषों का सुनिए, सुभाष चंद्र बोस का, भगत सिंह का, कि कैसे कहाँ से स्टार्ट किया, किस कितने परिस्थितियों से गुजरा, है ना। क्योंकि देश को आज़ादी दिलाने से बड़ा काम नहीं है Trading करना, है ना। Trading तो बाद की चीज़ है, पहले वो तो वहाँ जब वो सक्सेस कैसे कर रहे थे, क्या क्या चीज़ों को क्या, यानी महापुरुषों को जब आप सुनेंगे ना तो अपने आप मोटिवेशन मिल जाएगा। मैं महापुरुष ऐसे हूँ नहीं, मैं हूँ नॉर्मल आदमी, फिर भी चूँकि आपने कहा है तो कोशिश करूँगा सर कि बनाने की, लेकिन अगर आप मेरे बदला किसी महापुरुष का सुने तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं महापुरुष को हूँ नहीं और मैं उतना बड़ा इंसान भी नहीं हूँ कि मैं किसी को, हाँ मेरी बातों से मोटिवेट हो जाते हैं लोग, ये अलग बात है, लेकिन मैं इतना बड़ा आदमी अपने आप को बूझता नहीं, समझता नहीं कि मैं अपना जर्नी इतना मैंने कोई महान कार्य कर लिया है कि मैं अपनी जर्नी बताऊं। ये तो सर चीज़ें, क्योंकि मेरा ये काम है, मैं इसी से खाता हूँ पीता हूँ, इसी से सब काम करता हूँ, तो ये मेरा काम है। एक्चुअली मैं इसको काम के जैसा समझता हूँ। स्टॉक मार्केट में Trading क्या है, मेरा काम है। दुकान जैसे नौ बजे शटर उठाया और दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे शटर गिरा दिया, तो दस से ग्यारह बजे तक अपना जो भी काम हुआ लेके निकल गया। मान लो तो ग्यारह बजे तक नहीं हुआ तो बारह बजे तक होगा। कहने का मतलब है जिस वक्त भी काम हो जाएगा, चाहे प्रॉफिट चाहे लॉस, शटर गिरा दूंगा, तो वो मेरा काम है, वो मेरा दुकान है, मैं ऐसे ही समझ के चलता हूँ, इसलिए मैं कर पाता हूँ। लोग यहाँ पैसा छापने के उम्मीद से आते हैं, इसलिए वो खुद छप जाते हैं, समझ रहे हैं ना। पैसा छापने का सोच के जो आते हैं तो वो छप जाते हैं, खुद छप के छुप जाते हैं, यानी कि गायब हो जाते हैं। यहाँ क्या है, अगर आप इसको दुकान के जैसा समझेंगे ना Trading को, तो तभी आप कर पाएंगे। अगर आप दुकान के जैसा नहीं, यहाँ मनी छापने का मशीन समझ के आएंगे तो ये मार्केट आपको छाप देगा पकड़ के, और जब आप छप जाएंगे, छप जाएंगे तो फिर छुप जाएंगे, यानी गायब हो जाएंगे। तो वैसा नहीं करना है। तो मैं समझता हूँ ये मेरा छोटा सा दुकान है, नौ बजे शटर उठाया, अगर प्रॉफिट वाला सौदा हुआ तो प्रॉफिट लेकर घर जाऊंगा, लॉस वाला तो लॉस वाला, उसका शटर बंद कर, दिन भर नहीं देखता। आप देखते होंगे ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे मेरे कॉल भी नहीं मिलते हैं, टेलीग्राम चैनल पे भी नहीं आता है, मेरा मोबाइल ऐप पे भी कॉल नहीं आता है, रेयर ऑफ the rarest में आता है, क्योंकि अपना काम हो जाता है उस वक्त, ख़त्म कहानी है ना। Save your profit, close your PC, enjoy your life, ये टैगलाइन हमेशा याद रखिए। आगे कोशिश करूँगा इस पर जर्नी पर वीडियो बनाने की। चलिए बढ़ूंगा अगला सवाल की तरफ मयंक जी के बाद। और नीरज जी लखनऊ से कह रहे हैं जुबिलेंट इंग्रेविया बाय किया है 630 के भाव पे, आईबुल हाउसिंग फाइनेंस को 280 पर शॉर्ट टर्म में। आईबुल 280 पर आपने शायद ऊपर के भाव पे लिया हुआ आईबुल को। अच्छा चलिए कोई बात, जुबिलेंट इंग्रेविया पर मेरा शॉर्ट टर्म का टारगेट डन हो गया, लेकिन फिर भी आपने लिया हुआ है 630 के भाव पे, तो हम लोग चेक करेंगे जुबिलियंट। चलिए, और ये इंग्रेविया आ गया, जुबिलेंट इंग्रेविया 680 के भाव पे आपने लिया है, 629 चल रहा है, 680 है ना, 630 के भाव पे आपने लिया, उसी के आसपास चल रहा है। स्टॉप लॉस 600 रुपये का लगाइए, 600 का स्टॉप लॉस लगे कट जाएगा तो कमजोर हो जाएगा, 560 तक गिर सकता है। ऊपर जाने के लिए वापस कम से कम इसको 640 के लेवल को ब्रेक करना होगा, 640 से 45, तब जाके ये वापस 670 से 80 का टारगेट आपको दिखाएगा। दूसरा आपने लिया है इंडिया आईबुल हाउसिंग फाइनेंस को। देखिए आईबुल हाउसिंग फाइनेंस 280 पर आपने ले लिया हुआ है, अभी चेक कर लेंगे, थोड़ा ऊपर के भाव पे शायद आपने ले लिया है, खैर कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ से राउंड यही दिक्कत है इसके पास, ये लेवल जब तक ब्रेक नहीं, क्योंकि एक पहले भी कोशिश किया था और वहाँ से टकरा के गिर गया था। अगर इस बार ये ब्रेक हो गया 285 से 290, तभी आपको 300 320 के टारगेट मिलेंगे। लेकिन आपको इस कंडीशन में स्टॉप लॉस सर थोड़ा बड़ा लेके चलना होगा। 260 रुपये का स्टॉप लॉस लगाइए तो कम से कम 300 320 का टारगेट नहीं आया तो कोई रिस्क रिवॉर्ड इसमें उतना फेवरेबल बनता नहीं। अब अगर ये 285 को ब्रेक करता है तब तो ठीक है, नहीं ब्रेक किया तब फिर आप अपना स्टॉप लॉस को और ऊपर कर लीजिएगा, 265 से 70 तक के स्टॉप लॉस आप लेके फिर चल सकते हैं इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में। तो ये व्यू है नीरज जी आपके सवाल पे, नीरज जी लखनऊ से है। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल, और मैं अपने सारे नए व्यूअर को भी फिर से याद दिलाना चाहूँगा कि लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आप RK trading mobile app को डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से एंड्रॉयड वर्जन, और साथ ही टेलीग्राम चैनल पे भी कॉल मिलते हैं जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है। अगला सवाल है दीपक जी बेंगलोर से लिख रहे हैं, sir request for your view on Godrej Agro entry S L target short term 15 days, check करेंगे। सेकंड सवाल है sir can you recommended few good sector and stocks to focus for the month of August. मैं तो हर मंथ देता हूँ दीपक जी, है ना, इसमें रिक्वेस्ट करने वाली कोई बात ही नहीं है। मैं तो हर मंथ स्टॉक्स देता हूँ अगले मंथ के लिए, है ना। जुलाई के लिए भी दिया हुआ था, जून के लास्ट लगभग जून ख़त्म होते होते जुलाई का आ गया था। इसी तरह जुलाई ख़त्म होते होते अगस्त का मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं। और शॉर्ट टर्म कॉल तो मैं लगभग डेली दे देता हूँ अपने यूट्यूब चैनल, अपने टेलीग्राम चैनल, अपने मोबाइल ऐप, है ना। यहाँ पे तो मैं हर वक्त लगभग लगभग शॉर्ट टर्म कॉल लगभग लगभग दे ही देता हूँ रोज़, अपने website R K trading dot online पे मिल ही जाते होंगे, है ना। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएंगे, वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एक्चुअली वीडियो कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो सारे व्यूअर को भी पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पे शॉर्ट टर्म कॉल भी मिलता है ना। चलिए आगे चलेंगे और आपका देखेंगे Godrej Agro entry S L and target क्या होगा गोदरेज एग्रो में, चेक करेंगे हम लोग। और गोदरेज एग्रो और आ गया गोदरेज एग्रोवेट। देखिए गोदरेज एग्रोवेट में 640 का स्टॉप लॉस लगा के ऊपर जब तक 660 को ब्रेक नहीं करे तब तक मत लिए। अगर 660 को ब्रेक करेगा तो 640 का स्टॉप लॉस लगाइए और होल्ड करिए 680 से 700 के टारगेट के लिए गोदरेज एग्रो में। लेकिन 660 के ऊपर निकलेगा तभी लीजिएगा, उसके पहले मत लीजिएगा। आगे बढ़ूंगा, संजय मिश्रा जी सहरसा बिहार से लिख रहे हैं अगला सवाल, और इनका सवाल है sir good evening, first of all many many thanks to make me profit on my result based stock. Welcome, अगर आपने प्रॉफिट बना मेरे रिकमेंडेशन तो बहुत बढ़िया। Today my question, I made position in Rain Industries 250 पे, बिरला सॉफ्ट 390 पे, ग्रेनुअल्स इंडिया 375 पर, रेमंड 441 और 100 पर stop 240। Please provide stop loss and target. Okay sir, चलिए रेन इंडस्ट्रीज को 250 पे आपने लिया हुआ है, तो हम लोग रेन के चार्ट को देखेंगे आ, कि क्या चल रहा है रेन इंडस्ट्रीज में। स्टॉक सारे आपके अच्छे हैं, इसमें स्टॉक्स में कोई खराबी नहीं है। 250 के भाव पे रेन लिया, दो सौ तिरपन अस्सी चल रहा है। स्टॉप लॉस 240 का होल्ड लगाइए, 240 का स्टॉप लॉस लगा के 255 से अंठावन के लेवल को अगर ये ब्रेक करता है रेन इंडस्ट्री तो 270 तक के टारगेट देखने को आपको मिलेंगे यहाँ पे रेन इंडस्ट्रीज में। बिरला सॉफ्ट 390, सर बिरला सॉफ्ट की तो कहानी अलग, मैंने ओनली 73 पे बिरला सॉफ्ट को रिकमेंड किया था, है ना, और वो बिरला सॉफ्ट आज सवा चार सौ का स्टॉक हो चुका है विद इन वन ईयर के अंदर में, है ना। 430 का इसने हाई लगा दिया, इसने 390 पे आपने लिया हुआ है सर, स्टॉप लॉस 380 का लगेगा और अगर ऊपर 420 को ब्रेक नहीं कर पाया तब आप खतरे में आएंगे। 380 का स्टॉप लॉस लगाइए, 420 को ऊपर ब्रेक करेगा तो 440 तक के टारगेट आपको बिरला सॉफ्ट दिखाएगा। बिरला सॉफ्ट के बाद आपका है ग्रेनुअल्स इंडिया 375, होल्ड करिए ग्रेनुअल्स इंडिया में, कोई टेंशन। मेरा एक टारगेट ग्रेनुअल्स इंडिया में डन हो चुका है। अगर आप मेरे कॉल को फॉलो कर रहे हैं तो 377 के ऊपर बाय दिया था, 400 के टारगेट के आसपास का, तीन सौ पंचानवे के आसपास का, वहाँ से ये एक टारगेट लगभग डन कर चुका। वापस आपने 375 पर लिया, कोई टेंशन नहीं है, होल्ड रखिए इसको। 360 का स्टॉप लॉस लगाइए, 390 को वापस ब्रेक करेगा तो 400 410 के टारगेट आपको ग्रेनुअल्स इंडिया ज़रूर दिखाएगा। ग्रेनुअल्स इंडिया के बाद रेमंड है 441, बहुत बढ़िया, ये तो मेरा दिवाली वाला स्टॉक्स है, दिवाली 2020 से दिवाली 2021, यानी कि एक साल के व्यू के लिए मैंने रेमंड को दिया हुआ था और रेमंड उस वक्त 225 के आसपास में चल रहा था, अभी 448 हो चुका है, है ना। और ऊपर आपने 440 के ऊपर लिया तो सही जगह पे लिया, ऐसा कोई ख़राब नहीं है। 435 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, 435 का स्टॉप लॉस लगाइए, ऊपर 460 को दोबारा ब्रेक करेगा तो ये आपको 480 के टारगेट दिखाएगा। मैंने इसे 520 तक बोला था, 500 520 तक, तो 500 470 तो हो ही गया। ये 500 520 के टारगेट भी दिवाली आते आते उम्मीद है दे देना चाहिए। स्टॉक्स ख़राब नहीं है, स्टॉक्स बेहतरीन है रेमंड।
रेमंड के बाद है आपका सुपर स्टॉप 240 पे आपने सुपर स्टॉप को लिया हुआ है। तो चलिए हम लोग ज़रा सुपर स्टॉप को भी देख लें। अभी तो रिटेल सेक्टर में बाहर आने वाली है या आ चुकी है। 240 के भाव पे आपने लिया हुआ है, 246 चल रहा है। एक स्टॉप छोटा सा लगाएंगे दो सौ पैंतीस रुपये के आसपास का। 260 को ऊपर ब्रेक करता है तो 280 तक के टारगेट जाने की कोशिश करेगा सुपर स्टॉप। तो ये है आपके सारे सवालों पे संजय जी मेरा जवाब। उम्मीद करता हूँ फीडबैक ज़रूर देंगे। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल, और अगला सवाल वी के खत्री जी ने दिल्ली से लिखा है। वी के खत्री साहब का दिल्ली से सवाल है, एक अच्छे ट्रेडर में क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए और उसको Trading करते टाइम किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि नुकसान कम हो और प्रॉफिट ज़्यादा। आप अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करें कि आप क्या-क्या सावधानी करते हैं। ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं वी के खत्री साहब, इस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा। ऑलरेडी वीडियो बने हुए हैं, सेवन क्वालिटीज़, सात गुण, एक ट्रेडर के सात गुण करके मैंने वीडियो बनाए हुए थे अपने बाजार हाट न्यूज़ चैनल पर। उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप ज़रूर जाके देख लीजिएगा, क्योंकि जो चीज़ें मैं बता चुका हूँ, जो चीज़ें मैं बना चुका हूँ वीडियो, उसको दोबारा रिपीट करके कोई फ़ायदा है नहीं। आपका, आपके सुविधा के लिए और अपने सारे व्यूवर के सुविधा के लिए उस वीडियो का लिंक मैं डाल दूँगा, आ, सात गुण का लिंक, आ, कि क्या सात गुण, सेवन क्वालिटीज़। मैं आपको एक झलक दिखा देता हूँ कि किस टाइप का वो आपको मिलेगा, किस टाइप का थंबनेल होगा, वो मैं आपको एक झलक दिखा देता हूँ। देखिए मयंक जी, यहाँ पे सात गुण सेवन क्वालिटी करके एक थंबनेल बना होगा। वीडियो का नाम मिलेगा, इस स्ट्रेटेजी को फॉलो किया तो आप सक्सेस ज़रूर करेंगे, ये हेडिंग है और थंबनेल कुछ इस प्रकार का मिलेगा, सात गुण सेवन क्वालिटी, ठीक है। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप ज़रूर देख लें, आपको वहाँ पे पता चल जाएगा कि एक अच्छे ट्रेडर में क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ सारे व्यूवर इसको देखेंगे। अब बढ़ता हूँ अगला सवाल की तरफ, और वीडियो देखने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर दें सारे लोग। आगे बढ़ूंगा, अगला सवाल है मयंक जी के, वी के खत्री जी के बाद, सॉरी वी के खत्री जी का सवाल था। वी के खत्री जी के बाद जो है वो सेवन क्वालिटी वाला जो वीडियो आप ही के लिए था वी के खत्री साहब। अगला सवाल है धर्मेंद्र पांडे जी जबलपुर मध्य प्रदेश से लिख रहे हैं कि सर जी नमस्कार, पिछले दो हफ्तों से आपके मार्गदर्शन में कुछ बेहतर ट्रेड कर पा रहा हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। गुरु पूर्णिमा की बहुत बहुत बधाई। धन्यवाद सर। अच्छा, इन्होंने सवाल नहीं लिखा है, इन्होंने एक्चुअली फीडबैक दिया है, तो आपके फीडबैक का बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आप देखिए, कभी भी निगेटिव चीज़ों को पास में नहीं रखिए और निगेटिव लोगों से भी दूर रहिए। मैं सीधी सीधी कहता हूँ, निगेटिव हर चीज़ में पॉजिटिव निगेटिव दो चीज़ होता है। निगेटिव चीज़ें ज़्यादा अट्रैक्ट कर लेती है लोगों को, ज़्यादा तेज़ी से फैलती है, है ना। जैसे कि मैं अपने बारे में बता दूँ, मैं, मैंने कॉल देता हूँ, शॉर्ट टर्म कॉल देता हूँ, इंट्राडे कॉल देता हूँ, तो किसी में टारगेट आएगा, किसी में एसएल कटेगा। तो जिसमें प्रॉफिट आता है लोग मुझे वो व्हाट्सएप पे नहीं लिखेंगे कि इसमें प्रॉफिट आया, जिसमें उनका एसएल कटेगा ना आ, तो वही लिखेंगे, इस, इस, इसका एसएल कट गया। प्रॉफिट जिसमें आया वो नहीं लिखेंगे कि इसमें प्रॉफिट हुआ, नहीं, वो नहीं लिखते। तो वो क्या करते हैं, वो सिर्फ निगेटिव चीज़ मुझे दिखाते हैं, है ना। वो निगेटिव चीज़ के साथ ही ज़्यादा जुड़े रहते हैं, वो अट्रैक्ट हो जाते हैं निगेटिव चीज़ के साथ। तो मैं बोलता हूँ भाई प्रॉफिट भी तो आया होगा किसी स्टॉक में जिसके टारगेट आए, तो नहीं, उनसे उनको नहीं होता, मतलब बस वो, वो लॉस वाला में ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि निगेटिविटी भरी हुई है ना, और वो निगेटिव चीज़ों की तरफ ही दौड़ते हैं ज़्यादातर। तो मैं वैसे लोगों से भी ज़्यादा दूर हो जाता हूँ, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस तो पार्ट है ना, प्रॉफिट भी होगा लॉस भी होगा। अगर आपको प्रॉफिट आता है तो वो भी तो लिखो भाई कि कभी प्रॉफिट हुआ, आज सिर्फ लॉस वाला लिखते हो। तो ये क्या होता है, वो नेगेटिव चीज़ों के प्रति अट्रैक्ट रहते हैं, इस वजह से उनका दोष नहीं है, एक्चुअली माइंडसेट हो जाता है, हम लोग नेगेटिव चीज़ों के पीछे ज़्यादा तेज़ी से अट्रैक्ट होता है। तो मैं सबको कहता हूँ कि नेगेटिव चीज़ और नेगेटिव लोगों दोनों से दूर रहिए, जितना दूर रहेंगे आप बचे रहेंगे। आप पहले नेगेटिव लोगों के साथ अगर रहते थे जो हमेशा शॉर्ट सेल शॉर्ट सेल और ये वो this date के, तो वैसा ही आपका लक्षण हो गया। तो जैसे जैसे बदलाव होगा टाइम लगेगा, लेकिन धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। और ये सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है, फिजिकल कुछ भी नहीं, सारा साइकोलॉजिकल है। तो उम्मीद है आगे भी आप जुड़े रहेंगे, बने रहेंगे और ट्रेड बढ़िया से करें। कहीं भी जुड़े रहिए, किसी के साथ जुड़े रहिए, डजेंट मैटर, पर ट्रेड अच्छे साइकोलॉजी के साथ, पॉजिटिव चीज़ के साथ करिए। आगे बढ़ूंगा, अगला सवाल तनवीर आलम जी लिख रहे हैं, मेरे पास बजाज ऑटो 3940 की बाइंग है, टारगेट और स्टॉप लॉस क्या होगा? तो चलिए बजाज ऑटो का चार्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि बजाज ऑटो कर क्या रहा है, और बजाज ऑटो आपके सामने में आ गया। 3940 पे इन्होंने खरीदा हुआ है और 3840 पे चार सौ पॉइंट नीचे आ गया। सर यही जगह है जो इसका करो और मरो का लेवल है, करो और मरो वाले लेवल है 3780 का। ये अगर एक बार ब्रेक हो गया तो 3710 तक गिर सकता है और उसके नीचे अगर चला गया तो ये 3600 तक जा सकता है। अगर इसको ऊपर जाना है तो कम से कम 3930 के लेवल को ब्रेक करना होगा। अगर ये नहीं कर पाया तब तो मुश्किल में आ जाएगा, और कर जाता है तो 4000 और 4100 के टारगेट आपको बन जाएंगे। तो आपको मैंने सारे लेवल इसके बता दिए हैं, तनवीर जी दिल्ली से लिख रहे थे। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल, और अगला सवाल मनीष जी दिल्ली से। अच्छा इनो ये भी दिल्ली से हैं। ये लिख रहे हैं कि sir my query is regarding SL and target for DCB. 108 के भाव पे लिया है, 250 quantity, 250 quantity. Bank of India 77 के भाव पे 500 शेयर लिया है। गुजरात पीपावाव 109 पे लिया है, 150 quantity. L and T finance housing इक्यानवे विथ 200 क्वांटिटी। भेल छियासठ एक सौ पचास क्वान्टिटी। M N M finance 160 के भाव पे लिया है, 240 क्वांटिटी। इलगी इक्विपमेंट लिया है 209 के भाव पे सत्तर शेयर। ओके, तो सर इसके एस एल एन टारगेट क्या होने चाहिए? ऐसा डी सी बी बैंक लिख रहे हैं एक सौ आठ के भाव पे डी सी बी बैंक इन्होंने लिया है। तो चलिए डी सी बी बैंक को भी चेक करने की कोशिश करते हैं। और ये लिखा डी सी बी बैंक और इन्होंने लिया हुआ है, अभी जो क्लोजिंग चल रहा है वो एक सौ चार के भाव पे चल रहा है और इन्होंने एक सौ आठ के भाव पे लिया हुआ है। कोई दिक्कत नहीं है, एक स्टॉप लॉस छोटा सा लगाइए सौ रुपये का, हंड्रेड रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस। हालांकि चार्ट थोड़ा गड़बड़ है सर, चार्ट गड़बड़ है, हंड्रेड रुपीज़ इसलिए ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं बोलूँगा। हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाइए, होल्ड करिए। ऊपर अगर एक सौ ये छः सात और आठ ये तीन रेजिस्टेंस जोन है, अगर ये ब्रेक हो जाता है देन होल्ड करिएगा एक सौ बारह, एक सौ सोलह और एक सौ बीस के टारगेट के लिए डीसीबी बैंक में। डीसीबी बैंक का बैंक ऑफ इंडिया, तो सर आप लिख रहे हैं कि आप मेरे चैनल को चार मंथ से फॉलो करते हैं। मैं अपने चैनल पर NIFTY bank, pharma, IT, metal और फाइनेंशियल ये सारे स्टॉक के एनालिसिस करता हूँ, तो बैंकिंग स्टॉक्स तो वहीं पे आपको मिल जाते होंगे। लेकिन फिर भी चलिए सतहत्तर के भाव पे आपने पाँच सौ शेयर आपने लिया हुआ है बैंक ऑफ इंडिया का। तो चलिए बैंक ऑफ इंडिया का हम लोग चेक करेंगे। बैंक ऑफ इंडिया में 82 का एक रेजिस्टेंस जोन है मेरे ख्याल से, और वो जब तक ब्रेक नहीं करेगा तब तक पॉजिटिव नहीं हो सकता। बिल्कुल वही बात है। अस्सी का, अस्सी का एक रेजिस्टेंस जोन है, हालांकि मैंने एरो लगा रखे थे कि यहीं से इसको बाउंस होना चाहिए, बाउंस करने की कोशिश भी कर रहा है, कोई ख़राब नहीं है। और आपने सतहत्तर के भाव पे लिया है ना सर, बिल्कुल आपने सेवेंटी सेवन पे लिया है, क्लोजिंग चल रहा है बहत्तर पे। अब तो सर स्टॉप लॉस आपको सत्तर रुपये का लगाना होगा, कोई, कोई इसमें दूसरा चांस ही नहीं है। सेवेंटी का स्टॉप लॉस लगाइए और होल्ड करिए। अगर सेवेंटी ब्रेक हो गया तो निकल जाइए, अगर ऊपर ब्रेक होता है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव को ऊपर ब्रेक करता है तो देन बने रहिए। एटी, एटी टू के टारगेट आपको बैंक ऑफ इंडिया में देखने को मिलेंगे। बैंक ऑफ इंडिया के बाद आपने गुजरात पीपा पाव लिया है एक सौ नौ पे, तो सर ठीक है, गुजरात पीपा पाव लिया, कोई दिक्कत नहीं है। पी डायरेक्ट पीपा पाव लिखेंगे वो आ जाएगा। एक सौ नौ के भाव पे आपने गुजरात पीपा पाव लिया हुआ है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। ये अच्छा स्टॉक्स है, क्वालिटी स्टॉक्स है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। एक सौ छः हो गया, क्वालिटी स्टॉक्स पे रहिए, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये आपको प्रॉफिट बना के ज़रूर देगा। सौ रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए। ऊपर एक सौ दस को अगर ब्रेक करता है तो एक सौ बारह, सोलह और एक सौ बीस के टारगेट के लिए पीपा आपको होल्ड करके चल सकते हैं आप मनीष जी। और मैंने इनका अगला सवाल L N T housing finance और भेल, दो सौ क्वांटिटी लिया है L N T F H को इक्यानवे के भाव पे। तो चलिए हम लोग एल एन टी फाइनेंस को भी देखें, L N T F H, L N T F H, और हम लोग चेक करते हैं L N T F H. देखिए इन्होंने अभी जो क्लोजिंग चल रही है वो अट्ठासी रुपये पच्चीस पैसे के आसपास की क्लोजिंग है। इन्होंने इक्यानवे रुपये पे लिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए अगर ये सब स्टॉक्स में थोड़ा टाइम लगेगा सर, स्टॉक्स ख़राब नहीं है, मैं आपको ओवरऑल व्यू बता दूं कि स्टॉक्स ख़राब बिल्कुल भी नहीं, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। क्या है कि अपना क्रूशल जोन पे खड़ा है, गलती से भी अगर ये 86 के नीचे आ गया ना तो ये 84 और 82 तक गिर सकता है। ऊपर जाने के लिए कम से कम इसको जो ब्रेकआउट चाहिए वो 90 के ऊपर का ही चाहिए, 90 91 जो आपका प्राइस है उसके ऊपर निकलने के बाद ही ये 96 से लेके 100 तक के टारगेट आपको एल एन टी फाइनेंस दिखा सकता है, लेकिन थोड़ा क्रूशल जोन पे, डेंजर जोन पे बैठा हुआ है। भेल आपने छियासठ रुपये पे लिया है, 150 क्वांटिटी। तो चलिए भेल को चेक करेंगे। भेल का स्टॉक्स यहाँ पे लगाया और चेक करते क्या चल रहा है भेल में पोजीशन। अभी जो क्लोजिंग चल रही है भेल में वो है हमारे पास चौंसठ रुपये के आसपास का, ठीक है। और आपने छियासठ पर लिया हुआ है भेल में, छियासठ बिल्कुल छियासठ सिक्सटी सिक्स पर आपने लिया है। तो सर रेजिस्टेंस जोन भी वही है सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन का, बड़ा रेजिस्टेंस सिक्सटी एट का है। अगर वो ब्रेक होता है तो सेवेंटी टू से सेवेंटी सिक्स के टारगेट, और नीचे एक स्टॉप लॉस छोटा सा लगा लीजिए साठ रुपये का, अगर वो कट गया तो फिर ये छप्पन तक फिफ्टी सिक्स तक गिर सकता है भेल। एम एन एम फाइनेंस को 160 क्वांटिटी आपने लिया है, दो सौ चार, एक सौ साठ के भाव पे 240 quantity. Sir M N M finance अभी अपने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे आया। मैंने एम एन एम फाइनेंस के बारे में पहले भी बताया है, अभी जस्ट अगर आपने पूरा वीडियो था, हालांकि आपने नहीं देखा होगा, सीधे डायरेक्ट अपने सवाल पर आ गए होंगे स्किप करके, लेकिन अगर आपने पुराना वीडियो, पहले वीडियो देखा है, अभी शुरू से अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो अभी मैंने एक व्यूवर का आंसर किया था एम एन एम फाइनेंस के बारे में और बताया था कि होल्ड रखिए 160 के ऊपर जब तक ये नहीं जाएगा पोजीशन ख़राब रहेगा इसका। 160 के ऊपर निकलने के बाद 170 से 80 के टारगेट बनेंगे और नीचे अगर 150 के नीचे गिर जाता है तो और कमज़ोर हो सकता है। तो 150 का स्टॉप लॉस लगा के आप नज़र रख सकते हैं एम एन एम फाइनेंस पर। आपने लिया हुआ है 160 पे, वहाँ से 10 पॉइंट फिलहाल तो अब वो 8 पॉइंट नीचे है आपका एम एन एम फाइनेंस है ना, छः पॉइंट, तो आप 150 का स्टॉप लॉस मेंटेन कर लिए। इल्गी इक्विपमेंट 209 के भाव पे लिया है 70 शेयर। चलिए इल्गी इक्विपमेंट देखिए, एक्चुअली अभी क्या है ना, मार्केट काफ़ी ऊपर के जोन पर है और mid cap small cap stocks काफ़ी तेज़ी से भाग रहे हैं। तो फियर लोगों को जिस जगह पे फियर होना चाहिए वहाँ फियर बिल्कुल भी नहीं है। इस जगह पे फियर होना चाहिए, फियर नहीं है, यहाँ पे ग्रीड है लोगों में, है ना। यहाँ पे लोगों में भर गया है लालच। लालच का that means कि कहीं पे भी खरीदेंगे वहीं से पैसा बना के दे देगा, इस टाइप का फीलिंग आ गया है। और यही सबसे बड़े लॉस का कारण होता है, क्योंकि जब मार्केट गिरा हुआ रहता है लेना कोई नहीं चाहता है, और जब मार्केट ऊपर भागना भागता रहता है तो सब लोग लेना चाहता है, ये प्रॉब्लम हो जाता है। फिर नीचे गिरता है तो फिर वो बेच के भाग जाएगा, फिर मार्केट ऊपर, नीचे के भाव पे हमेशा लेना है, ऊपर के भाव पे बेचने का कोशिश करना है। तो जब मार्केट में डर हो आपको एंट्री करना है, और जब मार्केट में लालच हो आपको बाहर आ जाना है। सीधा सीधा हिसाब समझिए।
है ना। बाय इन ग्रीड यानी gear, buy in fear, fear में आप बाय करिए और सेल इन ग्रीड, और ग्रीड आने पे, लालच होने पे बेच दीजिए। जब सारे लोग खरीद रहे हो आप बेचिए, क्यों? क्योंकि वहाँ पे अब लालच आ चुका है। तो समस्या इस स्टॉक्स के साथ भी वही हुआ, क्योंकि ये स्टॉक जब भाग रहा था आपने तभी इसको पकड़ा है, और आपने जो पकड़ा है ऊपर के भाव पे ही पकड़ा है, 209 के आसपास में यहाँ पे पकड़ा है। अब ये जिस जगह पे खड़ा है यहाँ से द-, 9 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा 200 का। अब यहाँ से 9 पॉइंट आ रहे हैं, आपने 209 पे लिया है, 205 चल रहा है, 4 पॉइंट और मान लीजिए, लेकिन आपके लिए तो 9 पॉइंट होगा। 9 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाइए, 200 रुपये का स्टॉप लॉस लगाइए। और अगर ये ऊपर नहीं गया सर, 215 220 के ऊपर अगर ये नहीं गया तो ये आपको फंसा देगा। हाँ, 215 से 220 के ऊपर जाने के बाद 230 से 40 के टारगेट भी ये आपको देगा, इसमें भी कोई शक नहीं है। तो होल्ड करके आप रख सकते हैं सर। लिख रहे हैं follower of your channel from last 4 month. अगर आप 4 मंथ से फॉलो करते हैं तो मैंने बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे बताए हुए हैं जिस पर लोगों ने अच्छा पैसा बनाया। मैं अपने व्यूवर से चाहूँगा कि आप ज़रा कमेंट करके मुझे बताएँ कि क्या ज़बरदस्त आप लोगों ने पैसा बना होगा अगर जो मेरे रिकमेंडेशन को फॉलो किया होगा। उम्मीद है ज़रूर कुछ ना कुछ फीडबैक करेंगे आप लोग। आगे बढ़ूंगा अगला सवाल की तरफ, और अगला सवाल है रोशन जी दरभंगा बिहार से लिख रहे हैं, सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि मार्केट नीचे जाता है तो नीचे ही चला जाता है और 35,000 को टच करके फिर 36,000 के, के और ऊपर आ जाता है, बीच में ज़्यादा दिन होल्ड नहीं करता, इसका क्या कारण है? 36,000 गया कहाँ है सर? 36,000 का तो ये तो हम लोग वेट कर रहे हैं, 36,000 कहाँ जा पा रहा है, है ना? BANKNIFTY, आप बाज़ार की बात नहीं कर रहे, आप BANKNIFTY की बात कर रहे हैं एक्चुअली, ठीक है। बाज़ार को लोग यहाँ लोग NIFTY समझते हैं और बैंक आप पर्सनली अगर लेवल की बात करें तो आप BANKNIFTY की बात करें। 36,000 ये जा कहाँ रहा है सर? अभी तक 36,000 गया किधर? आपने कहा कि 36,000 के ऊपर जाता है तो ऊपर ही चला जाता है, ऐसा आपने कब देख लिया? देखिए आपने लिखा ना 36,000 की और ऊपर आ जाता है, है ना, टच करके फिर 36,000 के और ऊपर आ जाता है। सर ये कहाँ गया है 36,000? सर मुझे तो पता ही नहीं चल रहा है, इधर तो गया ही नहीं 36,000, पहले बहुत पहले गया था फरवरी में 2021 में, अभी तो वो गया ही नहीं। बात तो वही है कि 36,000 को जब ब्रेक करेगा ना, ये हायर रेजिस्टेंस जोन है BANKNIFTY का, अगर वो ब्रेक कर जाएगा तो 36,500 36,400 लेवल आराम से दिखाएगा। 35,000 और 34,400 ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, जब तक इसके नीचे BANKNIFTY नहीं जाएगा ये कमज़ोर नहीं होगा, साइडवेज होगा। अभी क्या है, मार्केट कंसोलिडेशन जोन में, यानी एक एरिया बना लिया 36,000 और 34,400, उस जोन में ये BANKNIFTY घूम रहा है। हमें ये दोनों में से किसी एक तरफ निकलना है। अगर ये 36,000 को ब्रेक करे तो ठीक है, 34,400 को नीचे ब्रेक कर दे तो ठीक है। तो ये हमारा जोन है, ये कंसोलिडेशन एरिया, यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। BANKNIFTY क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। ऊपर अभी गया कहाँ है, जब जाएगा तो देखेंगे आप कि 36,400, 500 और 37,000 तक के भी लेवल आपको आराम से दिखा देगा।
और ये लास्ट सवाल होगा, पटना बिहार से दीपक गुप्ता जी लिख रहे हैं। दीपक गुप्ता जी का सवाल है, sir good evening, first of all many many thanks to make me profit on my result based stock. Welcome sir, आपने प्रॉफिट बनाया, बहुत सुंदर बात है। Today my question is I have made position in Jindal saw 130 पर, एक्साइड 179, इक्विटास को 123 के भाव पे खरीदा है, बंधन बैंक को 307 रुपये पे खरीदा है और एजिस लॉजिस्टिक को 322 पे खरीदा है। Please provide stop loss and target, Deepak Gupta ji का सवाल है। तो दीपक जी ने जिंदल शॉ को 130 पे खरीदा, तो चेक करते हैं जिंदल शॉ को हम लोग। और स्टॉक्स ख़राब नहीं है, जिंदल शॉ बिल्कुल ही बेहतरीन स्टॉक है और आप बने रह सकते हैं, लेकिन आपका व्यू देखना पड़ेगा कि आपने 109 के आसपास में ख़रीदा है ना, 130 के आसपास में ख़रीदा है और 130 के आसपास ही प्राइस चल रहा है एक सौ उनतीस रुपये पैंतीस पैसे। एक छोटा स्टॉप लॉस लगाइए एक सौ पच्चीस रुपये का। 132 को अगर ये ब्रेक करेगा तो 136 से 40 तक के टारगेट जिंदल शॉ आपको दिखाएगा। जिंदल शॉ के बाद जो आपने स्टॉक्स लिया हुआ है उसका नाम है एक्साइड 179, एक्साइड इंडस्ट्रीज़ को आपने लिया है। चलिए एक्साइड इंडस्ट्रीज़ को चेक करते हैं हम लोग। 179 पर आपने लिया है, जो प्राइस चल रहा है अभी फ़िलहाल 180, 178 का प्राइस 170 इसी के आसपास लिया है। देखिए इसका 200 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का रेजिस्टेंस है वो आता है एक सौ पचासी रुपये के आसपास का, एक सौ चौरासी से पचासी। वो ब्रेक कर जाएगा तब तो बहुत ही तगड़ा हो जाएगा, 190 से छियानवे तक के टारगेट देगा। लेकिन अगर ये नीचे स्टॉप लॉस आपको इस कंडीशन में 175 का भी लगाना है, ये भी याद रखना है। अगर स्टॉक किसी भी कारण 177 को ब्रेक कर गया तो ये 176, 175 तक गिर सकता है। ऊपर 181, 182 को ब्रेक करता है तो 184 से 186 के टारगेट आपको एक्साइड इंडस्ट्रीज दिखा सकता है। तो ये लेवल है आपके, उम, स्टॉक्स पर। इक्विटास को आपने 123 पर लिया है, तो चलिए हम लोग इक्विटास को भी देखेंगे। इक्विटास होल्डिंग क्या कर रहा है, और ये आ गया इक्विटास होल्डिंग, और आपका प्राइस है इक्विटास पर 123, प्राइस चल रहा है 124, उसी के आसपास 130 का रेजिस्टेंस है, 130 ब्रेक करेगा 135 से 40 का टारगेट दिखाएगा। स्टॉप लॉस 120 रुपये का आप लगा के चल सकते हैं इक्विटास में। बंधन बैंक 307, सर बंधन बैंक में क्या प्रॉब्लम है, अभी बने रहिए बंधन बैंक में, कोई टेंशन ऐसा नहीं है। स्टॉक्स में मूवमेंट आएगा, कोई टेंशन नहीं, बहुत नीचे के भाव पे अवेलेबल है बंधन बैंक अभी 300 के उसी के आसपास में, 310 रेजिस्टेंस से ब्रेक करेगा, 320 का टारगेट देगा। स्टॉप लॉस 300 रुपये का, मात्र 7 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के आप चल सकते हैं बंधन बैंक में। एजिस लॉजिस्टिक 322 पे आपने लिया है, एजिस है ना, A E I G I, Aegis logistic, A I है ना, ए आई जी, ओह गड़बड़ हो जाता है स्पेलिंग में, गड़बड़ हो जाता है, ए आई जी। हम्म, हम्म, हम्म। चलिए एजिस लॉजिस्टिक आपने लिया है 330 के आसपास में एजिस लॉजिस्टिक है ना, 322 पर, और प्राइस भी उसी के आसपास है, 321 रुपये के आसपास की क्लोजिंग चल रही है। 330 का एक रेजिस्टेंस जोन है, इसको वो ब्रेक कर जाएगा तो 340 से 50 के टारगेट आएंगे। स्टॉप लॉस लगा के चलिए 310 रुपये का, वो अगर कट गया तो 300 तक नीचे गिर सकता है एजिस लॉजिस्टिक। दीपक जी, तो ये है दीपक जी के सवाल पर मेरा अपना जवाब। उम्मीद करता हूँ फीडबैक वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर देंगे। तो दोस्तों।
aapkesawaalmerejawaab का 126वां एपिसोड का ये अंतिम सवाल था जिसका जवाब मैंने दे दिया, सारे लोगों के सवालों का जवाब दे दिया। कुछ का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जैसे वो, आ, वी के खत्री जी का था, है ना, कि कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, वो उसका सेव 7 गुण वाला वो लिंक मैं डाल दूंगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग सारे लोग देखेंगे और aapkesawaalmerejawaab को इसी तरह सपोर्ट करते रहेंगे। जिन लोगों के सवाल सेलेक्ट हुए और जवाब दिया मैंने, कृपया कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और नए ट्रेडर को कहना चाहूँगा कि लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए RK TRADING mobile app को आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले से। तो मिलूंगा दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।